सब्सक्राइब तो मा यूटूब चैनल और प्लेस बेल आइकन तो गेट लेटर्स अपडेट कॉंटिटी ओफ सीमेंट, फाइन एग्रिगेट, कोर्स एग्रिगेट इन M20 ग्रेट ऑफ सीमेंट जैसा कि हमारा पिशला वीडियो था उसमें हमने grades of concrete पढ़े थे different grades of concrete क्या होते है और उनमें रह ощущ क्या होता है सीमेंट, कba play aggregate और खार्य क्राइश क्या होता है आज देखेंगे कि यह grade of concrete है इसम में जो different इसमें जो सीमेंट, सेंड़ कोर्स एग्रिगेट वहता है वो कितना use होता है और हम देखेंगे कि वो कैसे calculate करते हैं हम आज देखते हैं M20 grade of concrete जैसे कि पिछले वीडियो में हमने बता है कि M20 grade जो होता है यह होता है 1 is to 1.5 is to 3 one जो होता है cement होता है sand और जो यह होता है coarse aggregate होता है और जो यह sand है इसको fine aggregate भी बोलते है तो आज हम देखेंगे M20 grade of concrete जो है उसमें cement, sand और coarse aggregate कितना use होता है हम assume करेंगे कि हमारे पास एक slab दी हुई है slab हमारे पास है जिसके dimensions हम करेंगे 10 by 5 by 0.15 यहने कि जो slab है इसकी length 10 meter, breadth 5 meter और जो इसकी ठिकनेस है height हम बोल सकते है depth बोल सकते हैं 0.15 meter तो हम देखेंगे कि इसमें cement, sand और coarse aggregate कितना use होता है हम देखेंगे कि इसकी quantity कितनी होगी slab की quantity होगी हमारे सीधे 10 into 5 into 0.15 तो जब हम इसको multiply करेंगे 10 into 5 into 0.15 तो यह हमारा आता है 7.5 क्यूबिक मीटर तो यह हम जो 7.5 है यह हमारी final quantity slab की तो जो हम material calculate करते हैं वो हमें चाहिए dry तो dry quantity of dry material की quantity होती है वो 54% इससे ज्यादा होती है तो dry quantity जो हमें चाहिए 7.5 into 1.54 यह हैगा 7.5 into 1.54 यह हमारा रहा है 11.55 क्यूँ तो हमारी slab की जो quantity हम calculate कर रहे हैं वो 7.5 cubic meter लेकि जो dry quantities हमें चाहिए material की उनकी total quantity है 11.55 क्यूँ तब इसमें पहला जो step होता है कि जो भी ratio दिया होगा उसका sum लेना होता है sum 1 plus 1.50 plus 3.0 तो यह हो गया 5.5 तो पहला part cement निकालने के लिए cement हमारा जो use हो रहा है एक part है 1 divided by 5.5 total quantity 11.55 तो यह आएगा 1 by 5.5 into 11.55 तो यह हमार आएगा 2.10 cube q when a problem cement यह आगे 2.1 cube लेकर हमें पता है कि density of cement जो है 1440 kg पर क्यों तो एक क्यूबिक मीटर में 1440 kg होते हैं तो इसको हम kg में convert करेंगे 2.10 into 1440 तो एक kg में convert हो गया 2.1 into 1440 यह हमारा आएगा 3024 kg तो cement एक बैग में 50 kg होते हैं तो अगर इसको बैग में change करेंगे 3024 by 50 यह हो जाएगा तो यह मिलेगा हमारा 60.48 बैक्स तो इतना cement हमें हमारा यूज होगा 60.48 बैक्स तो अब हम इसमें ऐसी calculate करेंगे कि जो हमारा बी में बी पार्ट fine aggregate या इसको हम send भी बोलते हैं तो हम देखेंगे इसमें send जो है 1.5 divided by total sum जो है 5.5 into करेंगे total quantity 11.55 तो यह आएगा हमारा 1.5 divided by 5.5 into 11.55 तो यह send जो हम normally लाते हैं मैं पादा कि cubic feet में लाते हैं dumpers में जो लाते हैं तो इसको हम cubic feet में भी convert कर सकते हैं 35.18 into 35.31 cubic feet तो हो जाएगा 3.15 into 35.31 11.227 cubic feet तो इसी तरीके से अब हम calculate करेंगे core segregate करेंगे करेंगे तो है 3 by 5.5 into 11.55 यह माराएगा 3 by 5.5 into 11.55 6.30 cube equal to 3.15 into 35.31 cubic feet तो यह माराएगा 6.30 cube equal to 3.15 into 35.31 cubic feet तो यह माराएगा 6.30 3 multiplied by 35.31 into 222.45 cubic feet तो एप्रोक्स्मेंटी राउंड़फ करके 223 cubic feet हम बहु सकते हैं इसको 1 1 2 cubic feet तो यह हमने देखा कि अगर हमारे पास slab दी होगी और create of concrete I am 20 है तो हमारा जो cement इसमें है 60 bags यूज होंगे और जो हमारा fine aggregate है वो 112 cubic feet यूज होंगे और जो हमारा course aggregate है हमारे 223 cubic feet यूज हो सकती है इसी तरीके से अगर कोई भी dimensions आपको दिये होंगे तो इस procedure से आप उसकी quantity calculate कर सकते हैं hope आपको इवीडियो पसंद आया होगा like जरूर कीजेगा और share कीजेगा subscribe to my youtube channel and press bell icon to get latest update